आलू का जूस लगा लो, टमाटर का जूस लगा लो, चावल को पीस के पेस्ट बना के फेस पैक लगा लो और चेहरा चमक जाएगा। ये सब आपने कहीं ना कहीं सुना है, कहीं ना कहीं देखा है। पर एक मिनट सोच के देखें कि ये सारे टोटके वही लोग बताते हैं जिनकी स्किन ऑलरेडी क्लियर होती है। कभी देखा है कि किसी को Melasma है, ठीक है, चेहरे पे बड़े-बड़े दाग हैं काले रंग के, ब्राउन रंग के, और वो कहें कि मैंने आलू का जूस लगाया और मेरा चेहरा साफ हो गया। ऐसा कभी नहीं होता, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता। चेहरे पे इस तरह के डार्क ब्राउन पैचेस को कहते हैं Melasma. अब बुरी खबर ये है, the bad news is that more than 40% of the Indian population suffers from Melasma, यानी 10 में से 4 लोगों को ये प्रॉब्लम है। गुड न्यूज ये है कि इसकी treatment बहुत अफोर्डेबल है। मोस्ट प्रोडक्ट्स मिलते हैं आपकी लोकल फार्मेसी यानी लोकल केमिस्ट पे, और अगर आप प्रोडक्ट्स को एक सही रूटीन में, सही ऑर्डर में, एंड ऑर्डर बहुत जरूरी है, सही रूटीन और सही ऑर्डर में लगाते हैं तो 100% आप अपने Melasma को ठीक कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं, अपने स्किन के नेचुरल कलर, नेचुरल रेडियंस को रिस्टोर कर सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगी Melasma घर पे ठीक करने का सुबह का और शाम का detailed skin care routine. The full AM PM routine for you to treat Melasma at home is right here. Hello, hello and welcome to Skincare Simplified. मेरा नाम है निपुण, आपकी skin care bestie and a certified skin care consultant. आज की वीडियो जैसे कि मैंने कहा डेडिकेटेड है how to treat Melasma at home scientifically. So video शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चाहते हैं कि मैं आपके Skincare routine को रिव्यू करूं पर्सनली तो आप ज्वाइन कर सकते हैं channel memberships, जहां पे होती हैं मेंबर्स ओनली लाइव, हफ्ते में 4 बार 12 बजे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। अब करते हैं वीडियो को शुरू। बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो मुझे बार-बार पूछा जाता है कि कोई एक क्रीम बता दो जिससे Melasma ठीक हो जाए, कोई एक सेरम बता दो जिससे Melasma ठीक हो जाए। अंडरस्टैंड, Melasma को ठीक करना किसी एक क्रीम एक सेरम के बस का है नहीं। अभी तक ऐसी क्रीम बनी ही नहीं है। एंड ऐसा क्यों है मैं आपको समझाती हूँ। Melasma आपके चेहरे पे आपको दिख रहा है ब्राउन कलर का पैच, ब्लैक कलर का पैच, पर ये पैच आपकी स्किन पे आया कैसे, इसे समझना जरूरी है। So let's spend 1 minute trying to understand कि Melasma आता कैसे है। अंडरस्टैंड कि हमारी बॉडी में प्रेजेंट है मेलेनिन। मेलेनिन डिसाइड करता है हमारी बॉडी, चेहरे, हमारे स्किन का कलर। मेलेनिन बर्थ से ही हमारे स्किन में प्रेजेंट होता है, लेकिन इस मेलेनिन को रेगुलेटेड रखना बहुत जरूरी है और एक बहुत इंपॉर्टेंट एंजाइम है जो इस मेलेनिन को रेगुलेटेड रखती है, वो है टायरोसिन। टायरोसिन कंट्रोल करती है हमारे बॉडी के मेलेनिन लेवल्स। नाउ अंडरस्टैंड, अब ध्यान से सुनो, जब ये टायरोसिन ओवरड्राइव पे चली जाती है, बॉडी ज्यादा ज्यादा मेलेनिन प्रोड्यूस करती है। ये मेलेनिन एपिडर्मिस लेवल पे यानी स्किन के बहुत नीचे फॉर्म हो रहा है और मेलानोसाइट्स यानी छोटे-छोटे पैचेस में जमा हो रहा है। अब मेलानोसोम्स कैरियर्स होते हैं बॉडी में जो इस मेलानोसाइट को हमारे चेहरे के ऊपर लेके आते हैं। तो जो शुरू होता है नीचे एपिडर्मिस के, आता है स्किन के सरफेस पे थ्रू मेलानोसोम्स। तो अब हमें क्या करना है इसे ठीक करने के लिए? नंबर 1, जो पिगमेंटेशन आ गई है उसे हमें ठीक करना है, दैट इज नंबर वन। तो उसको हमें साफ करना है, सिंपली पुट। नंबर टू, हमें अपने टायरोसिन को कंट्रोल में रखना है, वरना हम ठीक करते जाएंगे, मेलानिन प्रोडक्शन बढ़ता जाएगा, फिर प्रॉब्लम आती जाएगी एंड हमारा Melasma कभी ठीक ही नहीं होगा। एंड नंबर थ्री, हमें मेक श्योर करना है कि ये जो मेलानिन बन रहा है मेलानोसाइट्स में, ये हमारे मेलानोसोम्स जो हैं स्किन के सरफेस तक ना लेके आए, तो मेलानोसोम्स को भी जरा कंट्रोल में रखना है। तीन स्टेप का process है, एक क्रीम कैसे करेगी। सो रूटीन एक्सटेंसिव होगा, ध्यान से सुनना, स्किप मत करना, स्पीड मत करना। So let's get started first with the morning routine. और कुछ चीजें मैं वीडियो की शुरुआत में क्लैरिफाई करना चाहती हूँ। स्किन टाइप्स ब्रॉडली तीन टाइप के होते हैं, नॉर्मल, कॉम्बिनेशन, ड्राई। तो फेस वॉश कौन सा यूज करना चाहिए, क्लेंजर कौन सा यूज करना चाहिए? ऑयली स्किन है, यूज करें क्लेंजर जिसमें झाग बनती है, हम कहते हैं फोमिंग क्लेंजर। अगर आपकी स्किन नॉर्मल या कॉम्बिनेशन है तो भी आप यूज कर सकते हैं हाइड्रेटिंग क्लेंजर्स, यानी जिनमें ज्यादा झाग नहीं बनती, जो क्रीमी होते हैं। और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो डेफिनेटली हाइड्रेटिंग क्लेंजर यानी क्रीमी क्लेंजर यूज करना चाहिए। तो सुबह के रूटीन में, रात के रूटीन में आपको क्लेंजर यूज करना है, फेस वॉश यूज करना है, स्किन टाइप के हिसाब से यूज कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारे ऑप्शंस हैं, सौ हजार ऑप्शंस मिलते हैं मार्केट में, कोई भी ले लो, इट डज नॉट मैटर। ये याद रखो कि स्किन टाइप के हिसाब से यूज करो क्लेंजर। फोमिंग यानी झाग वाला क्लेंजर अगर स्किन ऑयली है, नॉर्मल टू ड्राई है तो हाइड्रेटिंग, और ड्राई है तो hundred percent hydrating. Simple, clear. Now let's get started with your morning skin care routine. Morning skin care routine में मैं आपको दूंगी तीन ऑप्शंस। एक ऑप्शन है उनके लिए जिनकी स्किन एक्ने प्रोन है, जिनको दाने निकलते हैं और जिनकी स्किन सेंसिटिव है। दूसरा ऑप्शन उनके लिए है जिनकी स्किन एक्ने प्रोन नहीं है, सेंसिटिव नहीं है, नॉर्मल है, बिल्कुल सही है। तीसरा ऑप्शन उनके लिए है स्किन उनकी किसी भी टाइप की हो, उनको ऑप्शन चाहिए सुपर अफोर्डेबल यानी पांच सौ से कम, तो वो है थर्ड ऑप्शन। पहले मैं आपको बताती हूँ ऑप्शन नंबर वन उनके लिए जिनकी स्किन सेंसिटिव है। So option number one for sensitive skin is this. सुबह के रूटीन में आप फेस वॉश करेंगे किसी भी क्लेंजर के साथ, उसके बाद लगाएंगे टू परसेंट अल्फा आर्बुटिन सेरम किसी भी ब्रांड का, इंकी लिस्ट, ऑर्डिनरी, डर्माको, डॉक्टर शेठ, जो मिलता है टू परसेंट अल्फा आर्बुटिन सेरम। अब अंडरस्टैंड, ये सारे के सारे जो सेरम्स मैं बता रही हूँ ना, treatment है। मॉइस्चराइजर ऐसा नहीं है that like a monkey you rub the whole thing on your face, नहीं। You will take a pea size amount यानी मटर के साइज जितना पी साइज अमाउंट लेके पूरे चेहरे पे डॉट करेंगे, उसके बाद उसे हल्के हाथों से स्मूथ ओवर करेंगे। सो फेस वॉश करने के बाद अल्फा आर्बुटिन सेरम लगाएंगे, उसके बाद आप लगाएंगे नायासिनामाइड। नायासिनामाइड भी आप किसी भी ब्रांड का यूज कर सकते हैं my friends, any brand except the Ordinary. Ordinary से मेरी कोई दुश्मनी ही नहीं है, आई लव द ऑर्डिनरी, लेकिन ऑर्डिनरी का जो टेन परसेंट नायासिनामाइड फॉर्मूला है इससे 90% लोगों को एक्ने यानी दाने आते हैं। इसलिए इसलिए मैं रिकमेंड करूंगी कि किसी भी ब्रांड का नायासिनामाइड यूज करें except the Ordinary. Skin sensitive नहीं है तो आप 10% यूज कर सकते हैं, सेंसिटिव है तो 5%। सो बेसिकली आपका रूटीन कुछ इस तरह दिखेगा। क्लेंजर, अल्फा आर्बुटिन, नायासिनामाइड। फिर अगर स्किन ऑयली है तो मॉइस्चराइजर को स्किप करें, सीधा सनस्क्रीन लगाएं, 3 फिंगर्स फुल। और अगर स्किन नॉर्मल टू ड्राई या ड्राई है तो थोड़ा सा water gel based moisturiser, Neutrogena hydro boost, कुछ भी लगा सकते हो, वो लगाएं। उसके बाद लगाएं अपना सनस्क्रीन। अब रूटीन उनके लिए जिनकी स्किन सेंसिटिव नहीं है, जिनको विटामिन सी सूट करता है। अगर आपको विटामिन सी सूट करता है, you are in luck. Number 1, you will use a high quality vitamin C serum, यानी विटामिन सी की कॉन्सेंट्रेशन होनी चाहिए उसमें 15 से 20%। जिन सीरम्स में विटामिन सी की कॉन्सेंट्रेशन 15 से 20% होती है वो लिख के बताते हैं बॉटल के ऊपर, और जो लोग नहीं बताते, गार्नियर जैसे जो लिख देते हैं थ्री एक्स पावर, वो आपका
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
वो नहीं यूज करेंगे, ठीक है। So you will use a high quality vitamin C serum in the morning. So the routine will be cleanser, alpha arbutin, vitamin C serum, moisturizer and sunscreen. या ऑयली है स्किन तो मॉइस्चराइजर हटा के आप लगाएंगे सनस्क्रीन। ये हैं दो ऑप्शंस, ये आप किसी भी ब्रांड के ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑप्शंस हैं। अफोर्डेबल ऑप्शन, स्पेसिफिकली अगर आप इंडिया में रहते हैं, आप लक में हैं because I love this option. एक ही चीज लगानी है आपको and that is Melasure gel. आपको अपने लोकल फार्मेसी या केमिस्ट पे मिलेगा एक product called the Melasure gel. ये है combination alpha arbutin, niacinamide, liquorice root extract and बहुत सारे ब्राइटनिंग एजेंट्स का। पी साइज अमाउंट मेलाश्योर जेल पूरे चेहरे पे लगाएंगे, माउथ का साइड, नोज के साइड, अंडर आई एरिया को अवॉइड करेंगे और उसके बाद आप इसके ऊपर लगाएंगे मॉइस्चराइजर एंड सनस्क्रीन या सिर्फ सनस्क्रीन। ये हैं आपके तीन ऑप्शंस। स्किन टाइप, बजट के हिसाब से आप डिसाइड करें। सिर्फ ये ध्यान रखिएगा, लेयरिंग के पर्सपेक्टिव से विटामिन सी आंखों के नीचे ऊपर नहीं जाता, नायासिनामाइड आंखों के नीचे ऊपर नहीं जाता, मेलाश्योर 100% आंखों के नीचे ऊपर नहीं जाता, और जो माउथ के कॉर्नर्स होते हैं ना, ये भी बहुत सेंसिटिव होते हैं, ड्राई हो जाते हैं, तो माउथ के कॉर्नर्स पे भी नहीं लगाएंगे, लेकिन लगाएंगे पूरे चेहरे पे। ये नहीं कि Melasma का पैच यहाँ है तो सिर्फ यहीं लगाना है, don't do that. Pea size amount या उससे थोड़ा ज्यादा, डिपेंडिंग है कि आपकी शक्ल कितनी बड़ी है या आपका चेहरा कितना बड़ा है, सॉरी, आप उसको लेंगे and you will apply it all over your face. Layering कैसे करते हैं ये भी मैंने वीडियोस बना चुकी हूँ, उन्हें मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, so you can go and see कि एग्जैक्टली प्रोडक्ट को step-by-step कैसे लगाते हैं। So you this is clear. ये हैं आपके तीन ऑप्शंस, ये है आपका मॉर्निंग Skincare routine. लेकिन ये रूटीन आप फॉलो करेंगे सिर्फ और सिर्फ हफ्ते में 4 बार। So let's say Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, हफ्ते में 4 बार आपने लगाया अल्फा आर्बुटिन नायासिनामाइड सनस्क्रीन, या लगाया alpha arbutin vitamin C sunscreen, या आपने लगाया मेलाश्योर जेल एंड सनस्क्रीन। बाकी के दिन आप क्या लगाएंगे? बाकी के दिन 3 दिन आप लगाएंगे एज़ेलिक एसिड।
एज़लेइक एसिड 10% या तो आप फार्मेसी से ले सकते हैं Aziderm 10% which is fabulous, it's less than 200 rupees. So आपका लेयरिंग हफ्ते के 3 दिन सुबह के टाइम कुछ ऐसा होगा। सुबह के रूटीन में एज़लेइक एसिड, उसके बाद नायासिनामाइड, उसके बाद सनस्क्रीन, या azelaic acid vitamin C and sunscreen, या सिर्फ एज़लेइक एसिड एंड सनस्क्रीन। ये होगा आपका रूटीन सुबह के रूटीन में हफ्ते के 3 दिन। तो हमने यहाँ स्प्लिट कर दिया है। अब इस रूटीन में दो प्रोडक्ट्स क्यों हैं मैं आपको समझाती हूँ। विटामिन सी और नायासिनामाइड दोनों ही एक बहुत इंपॉर्टेंट काम करते हैं, दे कंट्रोल टायरोसिन प्रोडक्शन। ये दोनों ही दोनों इंग्रेडिएंट्स टायरोसिन इनहिबिटर्स हैं, ठीक है। तो जो टायरोसिन की प्रोडक्शन एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मेलानिन को प्रोड्यूस कर रही है, इसे ये कंट्रोल करते हैं। अल्फा आर्बुटिन एज़लेइक एसिड आपके जो एग्जिस्टिंग पिगमेंटेशन है उसे लाइट करने में मदद करते हैं, इसलिए इनका कॉम्बिनेशन लगाना बहुत जरूरी है। Now if you gonna be an over smart person and say कि सिर्फ एज़लेइक एसिड लगा के देखते हैं कितना फर्क पड़ेगा, उसके बाद बाकी चीजें लगाएंगे, या सिर्फ अल्फा आर्बुटिन लगाएंगे, या सिर्फ विटामिन सी लगाएंगे, नायासिनामाइड लगाएंगे, एक चीज लगा के देखते हैं क्या होगा, कुछ नहीं होगा। मैं आपको बता रही हूँ कुछ नहीं होगा। लेयरिंग रूटीन में करना बहुत जरूरी है। This is science, this is not a टोटका। सो एएम रूटीन होपफुली आपका क्लियर हो गया है। अब आ जाते हैं आपके पीएम रूटीन में। पीएम रूटीन में गाइज एक चीज जो आपको करनी ही करनी है, I have said this 1 million times, double cleanse. Double cleanse whether you use makeup और you don't use makeup, whether you're a man और यूर अ वुमन, आप डबल क्लेंस करेंगे 100%। यानी चेहरे पे पहले एक ऑयल बेस्ड क्लेंजिंग बाम या क्लेंजिंग ऑयल लगाएंगे सूखे गंदे चेहरे पे, उसे मसाज करेंगे, वॉश ऑफ करेंगे, उसके बाद वही क्लेंजर लगाएंगे जो आपने सुबह लगाया था। सो दो बार क्लेंस करेंगे, एक बार with oil based cleanser, second time with regular cleanser. You will double cleanse every single night. अब आ जाते हैं आपके रूटीन पे। आपके रूटीन में हम यूज करेंगे हफ्ते में 3 बार रेटिनॉल। रेटिनॉल बहुत बहुत जरूरी है हफ्ते में 3 बार यूज करना। अगर आप बिगिनर हैं आप शुरू कर सकते हैं 0.3% रेटिनॉल के साथ, minimalist is a good option. अगर आप एडवांस्ड यूजर हैं, पहले रेटिनॉल यूज कर चुके हैं, करते हैं, you can move to 0.6%, या आप जाके एक प्रिस्क्रिप्शन ले सकते हैं and move to tretinoin 0.03%। That is the strongest retinoic acid that you gonna get, और आपके Melasma पे सबसे बेहतर असर ट्रेटिनोइन ही करता है। लेकिन अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, आज तक आपने रेटिनॉल का नाम भी नहीं सुना, लगाया भी नहीं, सीधा केमिस्ट के पास जाके आपने रेटिनॉल खरीद ली या ट्रेटिनोइन खरीद ली और लगाना शुरू कर दिया, आई प्रॉमिस यू आपकी स्किन इतनी खराब हो जाएगी that you will not even know what to do with yourself. अगर आप रेटिनॉल से ट्रेटिनोइन पे सही तरीके से ट्रांजिशन नहीं करते हैं, आपकी स्किन पे पीलिंग, इरिटेशन, एक्ने, डार्कनेस बहुत कुछ हो सकता है। So don't even try it, ठीक है। फर्स्ट टाइम यूजर है 0.3% रेटिनॉल, एडवांस्ड यूजर है 0.6%, और if you're a super advanced user then tretinoin. हफ्ते में 3 बार आप लगाएंगे ट्रेटिनोइन या अपना रेटिनॉल।
इसके साथ आप लगाएंगे नायासिनामाइड। नायासिनामाइड एंड रेटिनॉल का जो कॉम्बिनेशन है, it is chef's kiss and it is beautiful. So आपका रात का रूटीन कुछ इस तरह से दिखेगा। रात को चेहरा डबल क्लेंस करने के बाद आप लगाएंगे अपना रेटिनॉल या रेटिनॉइड, उसके बाद लगाएंगे नायासिनामाइड, उसके बाद लगाएंगे अपनी फेस क्रीम। अब आ जाते, ये आप कर रहे हैं हफ्ते में तीन दिन। So let's say you are doing this on Monday, Tuesday, Wednesday, हफ्ते में दो दिन। हफ्ते में दो दिन आप क्या करेंगे? हफ्ते में दो दिन आप लगाएंगे डीमेलिन क्रीम। अगर तो आप रहते हैं इंडिया में, आपको आसानी से मिल जाएगी फार्मेसी में। Demelan cream is 10% glycolic acid, alpha arbutin and kojic acid. सिर्फ हफ्ते में दो बार लगाना है क्योंकि ये हाई कॉन्सेंट्रेशन treatment प्रोडक्ट है। और डीमेलिन क्रीम भी my friends P size amount ही लगाते हैं, मॉइस्चराइजर नहीं है। तो आपका रूटीन कुछ इस तरह से दिखेगा। चेहरे पे आप लगाएंगे डबल क्लेंस करने के बाद नायासिनामाइड क्योंकि ये सेरम है, उसके बाद लगाएंगे डीमेलिन क्रीम क्योंकि ये क्रीम फॉर्म में आता है, उसके बाद लगाएंगे अपना face cream, moisturiser, night cream, जो भी कुछ, सिर्फ हफ्ते में दो बार। अब आपके हफ्ते की पांच रातें ब्यूटीफुली कवर हो गई हैं। अब आ जाते हैं आपकी हफ्ते की बाकी की दो रातों पे। हफ्ते की बाकी की दो रातों में आप लगाएंगे रात को डबल क्लेंस करने के बाद नायासिनामाइड सेरम और उसके साथ आप लगाएंगे कोजीविट प्लस क्रीम जिसमें alpha arbutin and kojic acid है। सो इन क्रीम के कॉम्बिनेशन को आप लगाएंगे, इसके बाद लगाएंगे अपना फेस क्रीम। अब ये जो कॉम्बिनेशन है इससे क्या हो रहा है? हफ्ते की तीन रातों में रेटिनॉल आपके स्किन सेल टर्नओवर को बूस्ट कर रही है, जिससे आपका स्किन सेल टर्नओवर बेटर हो रहा है, आपकी स्किन ब्राइटन हो रही है, आपके मार्क्स लाइटन हो रहे हैं। Glycolic acid, alpha arbutin, kojic acid का ये जो कॉम्बिनेशन है डीमेलिन क्रीम में, ये आपके चेहरे के जो मार्क्स हैं उन्हें लाइटन कर रहा है और ग्लाइकोलिक एसिड आपके चेहरे को एक्सफोलिएट भी कर रहा है। और जो कोजीविट ऑप्शन है जिसमें अल्फा आर्बुटिन है थोड़ी सी कॉन्सेंट्रेशन में और कोजिक एसिड है, ये एग्जिस्टिंग पिगमेंटेशन को ब्राइट कर रही है। अब आती है सबसे सबसे जरूरी बात, और सबसे जरूरी बात यह है कि आप एक साथ सारी की सारी चीजें azelaic acid, alpha arbutin, kojic acid, Demelan, retinol, ये रडडडडा खरीद के नहीं लगाएंगे। लेट्स से आपने आज ये वीडियो देखी, आपको Melasma है और आपने जाके सारी की सारी चीजें खरीद ली, आपने टोटली कुछ दो हजार रुपए खर्च किए और जिस तरह से मैंने रूटीन बताया है आपने लगाना शुरू कर दिया। मैं प्रॉमिस करती हूं आपका Melasma तो ठीक नहीं होगा पर आपको एक्ने जरूर आ जाएगा। ये है सही तरीका इस रूटीन को शुरू करने का। अगर आप इस रूटीन को शुरू करना चाहते हैं तो सबसे पहले प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस करें अपने एएम यानी सुबह के रूटीन में। सो शुरू करें बाय इंट्रोड्यूसिंग विटामिन सी या नायासिनामाइड या मेलाशोर जेल। इन तीनों को आप लगा सकते हैं, तीनों को नहीं, मतलब जो भी आप लगा, तीनों में से एक चीज को आप लगा सकते हैं हफ्ते में दो से तीन बार पहले हफ्ते में। फिर अगर स्किन पे कोई इरिटेशन नहीं है, स्किन रिएक्ट कर रही है beautifully, then you can use it every single day. Second week में जब ये आपने पूरे हफ्ते लगाना शुरू कर दिया, अब आप इंट्रोड्यूस करेंगे अल्फा आर्बुटिन।
और तीसरे हफ्ते में आप इंट्रोड्यूस करेंगे एज़ेलिक एसिड। तीन हफ्ते लगेंगे आपको सिर्फ पूरे मॉर्निंग Skincare routine आने में। इसके बाद रात के रूटीन को शुरू करते हैं। रात के रूटीन में सबसे आसान है आप कोजीविट जेल को इंट्रोड्यूस कर लें हफ्ते में दो बार। स्किन सेटल हो गई, अब आ गए हैं हम पांचवें या छठे हफ्ते पे। अब आप डीमेलिन को लेके आए। उसके बाद वीक नंबर सेवन एंड एट में आप रेटिनॉल को लेके आए। अगर आज तक आपने रेटिनॉल को कभी यूज नहीं किया है तो रेटिनॉल की शुरुआत आप हमेशा करेंगे by using it once a week, फिर अगले हफ्ते में दो बार, फिर तीसरे या चौथे हफ्ते में चार बार। सो, ये एक स्लो process है, ये मैगी नहीं है कि आज खरीदा कल यूज किया परसों ठीक हो गया, नहीं होगा। इस पूरे रूटीन को अपने Skincare routine में अच्छे से इंट्रोड्यूस करने में ही आपको करीबन छह से सात हफ्ते लग जाएंगे। हर वीक में आपको थोड़ा थोड़ा इंप्रूवमेंट दिखेगा। इन द फर्स्ट मंथ, मतलब पहले चार हफ्ते के बाद, डिपेंडिंग आपने कितने इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं, hundred percent you will see twenty thirty percent improvement. That is my guarantee because I have seen this with clients on live. There are so many people who subscribe to this channel. If you are a melasma user please comment करके बता दो यार इस वीडियो में। तो this is a routine that works, but the point is you have to go slow. अगर आपने जल्दी जल्दी किया तो एक्ने के अलावा और क्या गड़बड़ हो सकती है अभी मैं आपको बताती हूँ। चेहरा बहुत ड्राई हो जाएगा, ड्राई डिहाइड्रेटेड चेहरा अजीब और काला लगता है। So you will suddenly be like यार मैंने इस रंग साफ करने के लिए रूटीन शुरू किया था, मैं काला क्यों लग रहा हूँ या काली क्यों लग रही हूँ? That is because your skin is dehydrated, number one. Number two, अगर आपको एक्ने शुरू नहीं हुआ, आप बच गए, काले भी नहीं लग रहे, आपको डिहाइड्रेशन की वजह से पीलिंग शुरू हो जाएगी। Like a snake you will be shedding your skin. It's a terrible feeling. And overall आपको बिल्कुल अपनी स्किन हेल्दी नहीं लगेगी। तो इस रूटीन को जिस तरह से बताया गया है उस तरीके से शुरू करना बहुत जरूरी है। रूटीन पूरा का पूरा कैलेंडर फॉर्म में मैं पोस्ट करूंगी। एक पोस्ट होगी जिसमें एक कैलेंडर में लिखा हुआ रूटीन आएगा आपके पास, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑप्शंस हैं, विटामिन सी, मेलाश्योर जेल, नायासिनामाइड, क्या लगाना है, जो भी options I know are preferred and liked, वो सारे के सारे मैं डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस तरह से आप शुरू करेंगे अपनी Melasma की journey. Like I said, within the first month, depending कि आपका Melasma कितना इंटेंस है, ट्वेंटी थर्टी परसेंट, कुछ लोगों को फिफ्टी परसेंट इंप्रूवमेंट भी दिखता है। धीरे धीरे फोर टू सिक्स मंथ्स आपका Melasma ठीक होगा और सिर्फ इसी तरीके से ठीक होगा, without using steroids, without using any kind of a cream जो बाद में आपके चेहरे को काला कर दे। ये भी बहुत कॉमन होता है, उस पर मैं वीडियो बना चुकी हूँ। The damage caused by whitening creams, all of these things are terrible for your skin. Slow and steady wins the game. This is the full routine. This will give you guaranteed results. Video पसंद आई, do like and subscribe. Go ahead, watch the next two videos. Application videos हैं, इससे आपको मदद मिलेगी। एंड अगर आपको, आप Melasma routine user हैं, आपने Melasma routine follow किया है, थोड़ा सा वैलिडेट कर दें कमेंट सेक्शन में ताकि बाकी लोगों को इंकरेजमेंट मिले। As always guys, thank you so much for listening to me. Video पसंद आई, I will see you next time. Till then, take great care of yourself. Bye.